तो हेलो फ्रेंड्स, welcome back. और आज मैं chakshugupta आपके साथ शेयर करने वाला हूँ बहुत मज़ेदार paheliyan. तो चलिए फिर शुरू करते हैं।
पहला सवाल, एक मंजिला घर है, उसके पर्दे लाल हैं, छत लाल है, दीवारें लाल हैं, फर्श लाल है, तो बताओ फिर सीढ़ियाँ किस रंग की होंगी? क्या आप बता सकते हैं? तो इसका जवाब है किसी रंग की नहीं, ये सिर्फ एक मंजिला मकान है। दूसरी पहेली, सरिता देवी की दस लड़कियां हैं और उन सभी लड़कियों का एक ही भाई है, तो बताओ सरिता देवी की कुल कितनी संतानें हैं? तो इसका सही जवाब है ग्यारह, क्योंकि दस प्लस एक ग्यारह होता है, तो सरिता देवी की कुल ग्यारह संतानें हैं। अब तीसरा सवाल, टिकटॉक का आविष्कार किसने किया था? तो इसका सही जवाब है टिकटॉक का आविष्कार एक चाइनीज़ कंपनी बाइट डांस ने किया था। अब चौथी पहेली, आपके पैसों को दुगना करने का सबसे आसान तरीका क्या है? क्या आप बता सकते हैं? तो इसका सही जवाब है अपने पैसों को आईने के सामने रख दो, वह दुगने हो जाएंगे। अब पांचवा सवाल, एक औरत की तरफ इशारा करते हुए राम कहता है कि वह मेरी माँ के पिता की माँ की बेटी है, तो बताइए उस औरत का राम के साथ क्या रिलेशन है? तो इसका सही जवाब है वह औरत राम की बुआ है, यानी राम के पापा की बहन। अब अगला सवाल है, पासवर्ड को हिंदी में क्या कहते हैं? तो इसका सही जवाब है कुट शब्द। अब सातवीं पहेली, वह क्या है जिसे अगर सीधा कर दिया जाए तो वह पानी पिलाती है और अगर उल्टा कर दिया जाए तो वह दिन कहलाती है? तो आप क्या बता सकते हैं इसका क्या जवाब होगा? तो इसका सही जवाब है नदी। दोस्तों, अगर आपको यह वाली पहेली पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। अब आठवां सवाल है, चार लोगों को गड्ढा खोदने में दो दिन लगते हैं, तो बताइए उसी गड्ढे को खोदने में दो लोगों को कितने दिन लगेंगे?
तो इसका सही जवाब है एक भी दिन नहीं, क्योंकि गड्ढा तो पहले से ही खुदा हुआ होता है। अब नौवां सवाल, ऐसी कौन सी चीज़ है जो धोने के बाद भी गंदी हो जाती है? तो इसका सही जवाब है पानी। अब आखिरी सवाल, ऐसा कौन सा जीव है जिसकी आंखें नहीं होती? तो इसका सही जवाब है कछुआ। तो दोस्तों, अगर आपको ये paheliyan पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि हमारी वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो तब तक के लिए हेल्दी रहिए, फिट रहिए एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।